इस वीडियो में आपको हेम चांद यादा विश्वेदाल से इंपोर्टन नोटिफिकेशन देने वालों वीडियो को यह तक जरू देखेगा तो यहां पर जो लेटेस्ट अपडेट आया है वो है वार्शिक परिक्षा मार्च अप्रेल दोजार चोबिस का पीजी का वो मार्च अप्रेल 2017 का और एमका मंतिम 2018 का ठीक है उसका रोल नंबर यह था यह है कल्यान पीजी कॉलेज भिलाई से अब जो है 2017 18 में इन्होंने पूर्व और अंतिम किया था हो निरस्त किया है क्योंकि इन्होंने च्रेणी सुधार के लिए भी मार्च अप्रेल 2024 में अप्लाई किया था यह उसका रोल नंबर है तो अभी इसका वो पूराना रिजल्ट निरस्त करके यह थर्ड डिविजन से जो है पूर्व एमकाम पूर्व में थर्ड डिविजन से और एमकाम अंतिम में दितिये च्रणी से यह पास हुए है ठीक है जिप्रकारे की ल 5 जप्रल 28 का और एमकाम अंतिम 2019 का तो इसका जो है इसको ठीक है से यह थाउत है इसका कूई यहां पर एक्चुल ऐसा हुआ है कि अभी जो इन्हों ने एक्जाम दिलाया है उसमें पहले से ज्यादा नंबर नहीं मिले है ठीक है तो इसका पहले वाले रिजल्ट था वो ही दिया गया है तो ठीक है जी देख रीजे दो स्टुडेंट है नाम देख सकते हैं आप इस स्क्रीन पर यह नाम है मैं नहीं ले रहा हूं उसके बाद यहाँ पर रिजल्ट जारी हुए है बिये भाग प्रतम का पुनर मुलैंकन 20 परसेंट जो रिजल्ट रोके गए थे वो जारी हुए है तो यहाँ पर देख सकते हैं नो चेंज वाले अशे 17 है जिसके नंबर कम होये लेकिन चेंज नहीं हो है ऐसे सतरे स्टुडैंट है और जो नंबर बढ़े लेकि रिजल्ट चेंज नहीं हो है ऐससे बीस स्टूडैंट है और फिल से पास होने वाले बीस स्टूडैंट है और उसके बाद change from fail to supply शपली आया है त्यवश अप्ली टू पास होने वाले 45 स्टूडेंट है ठीक है कोई पूछ रहा था है रिजल्ट ये विदेल्ट क्यों किया गया और कब आएगा तो ये रिजल्ट आ चुका है ये फर्स्ट एयर का ठीक है तो यही नोडिफिकेशन था है वीडियो अच्छा लगाओ लाइक किजिए और एसी लेटिस्ट अबडेट रिगलर पानिक लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकम टेंच उरुद भाई मिलते हैं नए नोडिफिकेशन के साथ एक नए वीडियो में